बेस्ट इनकम रिसोर्सेज के इस चैनल पर आप सबका मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ और आप सबके लिए शेयर मार्केट से रिलेटेड वीडियो में लेकर आता रहता हूँ और उसी कड़ी में फिर आज मैं एक वीडियो लेकर आया हूँ और ये वीडियो भी एक खास स्टॉक के ऊपर है। वो स्टॉक कौन सा है ये बाद में आपको बताऊंगा, बट उसके उस स्टॉक में खास क्या है वो आपको बता दूं। खास ये है कि ये स्टॉक पेनी स्टॉक में है और ये बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक है और ये स्टॉक डेली यदि डेली बेसिस पे भी देखा जाए तो टेन परसेंट की इंक्रीजिंग के साथ में अप बनाए हुए हैं डेली बेसिस पे और इसमें आगे भी संभावनाएं हैं। ये इंक्रीजिंग क्यों कर रहा है, सबसे बड़ा कारण क्या है इसका, इसमें बढ़त के कारण क्या है? क्योंकि कोई भी स्टॉक हो या स्टॉक हो, यदि उसमें आवश्यकता से अधिक बढ़त या डाउन साइड जाती है तो कोई ना कोई उसके पीछे बड़ा रीज़न होता है। तो वो रीज़न कौन सा है और किस बेसिस पे आपके सामने मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ इस स्टॉक के बारे में, उसी के बारे में है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और ऐसे वीडियो पाना चाहते हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के लिए कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगती है, ये बिल्कुल फ्री है। जैसा कि आपको याद होगा, गवर्नमेंट के साइट से कुछ मंथ पहले एक अपडेट आया हुआ था जिसमें कहा गया था पीएसबी बैंकों में पैंसठ हज़ार करोड़ फंड डालने की और उसमें से वन बाई थर्ड फंड डाले भी जा चुके थे। और ये स्टॉक जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ इसी से रिलेटेड है और वो स्टॉक है यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का, जिसमें गवर्नमेंट ने इक्कीस सौ उनसठ करोड़ रुपए डाले हैं और इसी के कारण ये स्टॉक जो है 27 दिसंबर को ये अपडेट आया हुआ था और 28 दिसंबर को जो स्टॉक प्राइस था वो अप साइड में लगभग 10 परसेंट अप साइड में ये स्टॉक गया हुआ था। और यही वो बड़ी कारण है जिस जो इस स्टॉक को पोटेंशियल प्रदान कर रहा है और इसके कारण ये स्टॉक काफ़ी हाई साइड पर ट्रेड कर रहा है और आगे भी अप साइड बनाने की पूरी पूरी संभावना है।
ये अपडेट आया हुआ था 27 दिसंबर को और 28 दिसंबर को इसने अप बनाया हुआ था एक रुपये पाँच पैसे की, जो कि बारह रुपये साठ पैसे पे 28 दिसंबर को ये ट्रेड कर रहा था। वॉल्यूम तीन लाख इक्यावन हज़ार के करीब में है और हाई लो की बात करें तो उस दिन का हाई लो लो जो था बारह रुपये तीस पैसे का था, जबकि हाई जो था तेरह रुपये बीस पैसे का था। यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो ये इंडिया बेस्ड बैंक है और ये दो सेगमेंट में काम करता है। इसका बिजनेस दो तरह का है, पहला जो है वो ट्रेजरी ऑप्शनल का है और दूसरा है बैंकिंग ऑपरेशन का। बैंकिंग ऑपरेशन में बहुत सारे इसके ऑपरेशन हैं जिसमें कॉरपोरेट और होलसेल बैंकिंग है, रिटेल बैंकिंग है और अदर बैंकिंग ऑपरेशन है। रिटेल बैंकिंग, कॉरपोरेट बैंकिंग और इंटरनेशनल बैंकिंग सर्विस भी इसमें सम्मिलित है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो 3826 का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बुक वैल्यू पच्चीस रुपये इकतालीस पे है। करेंट मार्केट प्राइस भी आप देख रहे हैं बारह रुपये साठ पैसे पे है। और यदि बावन वीक हाई की बात करें तो उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे की है और बावन वीक लो नौ रुपये पाँच पैसे की है। डिविडेंड इसमें नहीं है। सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो माइनस छः परसेंट बयालीस का है, जो कि तीन साल का है। फेस वैल्यू दस रुपये है। तो इसमें सेल्स ग्रोथ नहीं है, इसलिए ये स्टॉक पेनी स्टॉक में आ गया है। इसका प्राइस काफ़ी गिरा हुआ है, ये बड़ा कारण है इसके। और यदि हम चार्ट देखें तो चार्ट में ये एक साल का आपके सामने है। जब हाफ इसने हाई बनाया हुआ था उस टाइम का चार्ट आपको दिखा रहा हूँ। ये आठ जनवरी अट्ठारह का है, जब इसने अट्ठारह रुपये चालीस पैसे पे ट्रेड कर रहा था। उसके बाद से लगातार इसमें गिरते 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 एक लेवल पे आया। उसके बाद फिर इसने एक लेवल दिया चौदह रुपये सात पैसे का। उसके बाद फिर से गिरना ये शुरू किया और उसके बाद से ये गिरता गया और फिर आपको गिरने के बाद में संभला, फिर गिरा, बट ऑलमोस्ट गिरता ही गया। और डिलीवरी भी इसका देखा जाए तो ऑलमोस्ट एवरेज देखा जाए तो पचास परसेंट के करीब में है। पचास, अभी भी इसमें पचास के करीब डिलीवरी है, एवरेज है। और यदि इस स्टॉक की प्लस पॉइंट की बात करें तो इसका बुक वैल्यू 0.5 टाइम्स इसके बुक वैल्यू से प्रमोटर स्ट्राइक जो है वो इंक्रीज हुआ है।
कंपनी की निगेटिव बातें भी हैं। कंपनी जो है वो इंटरेस्ट रेट बहुत कम रेशियो में पेड कर रहा है और कंपनी का जो है डिलीवरी जो है बहुत पुअर ग्रोथ पे है, माइनस दो पॉइंट जीरो पर फाइव परसेंट की है, जो कि पास्ट फाइव ईयर की है। और कंपनी का रिटर्न जो है इक्विटी के मामले में वो भी काफ़ी निगेटिव है, माइनस एट पॉइंट तिरपन का है। और इसकी लाइबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, ग्यारह लाख पाँच हज़ार छत्तीस की इसकी करोड़ की लाइबिलिटी है। टोटल अर्निंग जो है अदर इनकम सम्मिलित करके वो सत्रह सौ संतानवे करोड़ की है। और पेयर कंपनियों की बात करें तो उसमें आपको इंडियन बैंक है, विजया बैंक है, सन बैंक है, Sun Edison bank, State Bank of Maharashtra है, बैंक ऑफ बड़ौदा है। सबसे कंपैरिजन में काफ़ी इसको टक्कर मिल रही है और उन सबके अकॉर्डिंग इसका काफ़ी माइनस में सब चल रहा है, जिसके कारण ये स्टॉक काफ़ी गिरा हुआ है। यूनाइटेड बैंक एक अच्छा खासा बैंक है, बट ग्रोथ नहीं है इसमें, जिसके कारण इसका जो स्टॉक रेट है वो काफ़ी डाउन है। कंपाउंडेड सेल ग्रोथ भी इसका देखा जाए दस परसेंट, दस ईयर में आठ पॉइंट नब्बे परसेंट का है, पाँच साल में निगेटिव आ गया है, फिर तीन साल में निगेटिव बढ़ चुका है। और कंपाउंडेड प्रॉफिट की बात करें ग्रोथ की तो वो सभी निगेटिव ही ज़्यादातर शो में है। इक्विटी के मामले में इसमें रिटर्न भी निगेटिव में ही है। बैलेंस शीट में भी देखा जाए तो कोई खास बड़ा ऐसी नहीं है। तो ये स्टॉक कहीं ना कहीं एक दो दिन या शॉर्ट टर्म के लिए बेस्ट स्टॉक हो सकता है, because ये अनाउंसमेंट गवर्नमेंट की साइड जो आई हुई थी उसी के कारण इसमें अप साइड में ट्रेंड करने की इसकी दिशा बढ़ रही है। अदरवाइज इसमें कोई खास नहीं है। तो निवेश करने से पहले गुजारिश करूंगा आप सब अपने स्तर से इस स्टॉक के बारे में पूरी जानकारी एकत्रित कर लें, उसके बाद इसमें निवेश के लिए आगे बढ़ें। शॉर्ट टर्म निवेश के लिए मैं फिर से कहूँगा बेस्ट स्टॉक है, अदरवाइज इस स्टॉक में अपना टाइम वेस्ट ना करें। इसी के साथ मैं ये आज का वीडियो पूरा करता हूँ। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।